दोस्तों, कई बार ना लोगों के पैर के तलवों का जो आर्च होता है वो वाला हिस्सा ना सपाट होता है, तो इसे सपाट पैर या फिर फ्लैट फुट कहते हैं। दरअसल ये प्रॉब्लम ना हर उम्र के लोगों में हो सकती है और जिन लोगों के फ्लैट फुट होते हैं ना, जिससे उन्हें चलने दौड़ने यहाँ तक कि खड़े होने में भी परेशानी होती है। दरअसल बचपन में पैरों का विकास ठीक ना होने के कारण ये प्रॉब्लम होती है, ठीक है। ये एक ऐसी स्थिति है जिसमें पूरा पैर बिना कोई जगह छोड़े फर्श से संपर्क करता है। चपटे पैर होने का मतलब है कि आपके पैरों के नीचे का मेहराब चपटा है। जी हाँ, इसका मतलब है कि लोगों के पास या तो बहुत कम आर्च है या कोई आर्च नहीं है। तो वही फ्लैट फुट के लक्षण सबसे ज़्यादा तब दिखाई देते हैं जब कोई व्यक्ति पैरों के पूरे तलवों को ज़मीन से छूकर खड़ा होता है तब। जी हाँ, तो वही दोस्तों प्रॉब्लम तब आती है जब लोगों के पास ना इसके बारे में ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं होती है, उनको नॉलेज नहीं होती है कि उनके साथ प्रॉब्लम क्या है। तो वही दोस्तों फ्लैट फुट की समस्या बच्चों और बड़ों दोनों को हो सकती है, जिसमें पैर पूरी तरह से ज़मीन को ही छूते दिखाई देते हैं। सभी को तो नहीं, पर अधिकांश लोगों को फ्लैट फुट की वजह से तेज़ दर्द भी होता है। तो यहाँ पे सबसे पहले जानेंगे फ्लैट फुट के कारण क्या है, यानी इसके कॉजेस। इस वीडियो को स्पॉन्सर्ड किया है HY J R zero one open ear clip headphones ने। तो ये true wireless featherlight design, glossy black finish, elegant look वाली स्पोर्ट्स ईयरफोन्स आते हैं विद ब्लूटूथ 5.3 वर्जन के साथ, with active noise cancellation, LED display, type C fast charging, USB connectivity with uninterrupted 24 hour battery life and water resistant feature के साथ, जो आपके लिए बेस्ट चॉइस रहेगा for workouts, outdoor adventures and unpredictable weather conditions के लिए। वहीं इसमें आपको ए आई, एलेक्सा, सिरी और गूगल असिस्टेंट जैसे पॉपुलर वॉइस असिस्टेंट के साथ hands free control and convenience आपको प्रोवाइड करेगा। तो आप इस अमेजिंग गैजेट को बाय करने के लिए विजिट कर सकते हैं हमारे अमेजॉन स्टोर पे। तो इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। देखिए, फ्लैट फुट के कई सारे कारण हैं। अगर परिवार में पहले किसी को फ्लैट फुट की शिकायत रही है तो बच्चों में भी शिकायत नज़र आ सकती है। इसके अलावा फ्लैट फुट न्यूरोलॉजिकल या फिर मजल से जुड़े रोग की तरफ भी इशारा करता है। तो वही सेरिब्रल पाल्सी और मस्क्यूलर डिस्ट्रोफी जैसी शिकायतों के पीछे फ्लैट फुट की प्रॉब्लम हो सकती हैं, ठीक है। तो वही दोस्तों अब देखते हैं फ्लैट फुट के लक्षण क्या होते हैं। तलवों में आपके बहुत ज़्यादा दर्द होता है, यानी आपके सोल्स में आपको सीवियर पेन होता है। हिप, कमर और पैरों में दर्द होता है, यानी आपको हिप एंड वेस्ट एरिया जो होता है आपका, उसमें बहुत पेन होता है। आपके एंकल्स यानी टखनों में भी सूजन हो जाती है, तो वहीं आपका जो आर्च होता है वो कम हो जाता है। जी हाँ, तो आइए देखते हैं इसका इलाज आपको कैसे करना है। तो इसके लिए आप कुछ एक्सरसाइजेस कर सकते हैं।
और एक्सरसाइजेस से पहले आपको सही फुटवेयर चुनना है। फ्लैट फुट वाले लोगों के लिए फुटवेयर का सही चयन बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। ऐसे लोगों के लिए ना अलग तरह की फिटिंग वाले जूते आते हैं, यानी शूज़ आते हैं, जिनसे आर्च वाली जगह पर ज़्यादा प्रेशर पड़ता है और पैर का पॉस्चर ठीक रहता है। उन्हें शॉक एब्जॉर्बिंग सोल पहनने की सलाह दी जाती है। नेक्स्ट आप पंजों को अंदर बाहर मोड़ने वाली एक्सरसाइज कर सकते हैं। इसके लिए पैरों को फैलाकर बिस्तर या फिर योगासन पर बैठ जाएं। हाथों को पीछे की तरफ रखें। अब दोनों पैरों को साथ में लाएं और हाथों को बॉडी के बाजू में रखें। अब सांसों को अंदर लेते हुए पैर के पंजों को अंदर की ओर मोड़ें। सांसों को छोड़ते हुए पैरों के पंजों को बाहर की ओर मोड़ें। तो दोस्तों, इस एक्सरसाइज को आप दिन में दो से तीन बार पाँच से दस राउंड कर सकते हैं। इससे ना दोस्तों, जो आपके पैरों के पंजों में और साथ ही फ्लैट फुट की वजह से जो आपको पेन है उससे छुटकारा मिलेगा और साथ ही फ्लैट फुट की समस्या भी दूर होगी, ठीक है। नेक्स्ट आप पंजों को खोलने और बंद करने वाला एक्सरसाइज करें। योगासन पर पैर फैलाकर बैठ जाएं, दोनों पैरों के पंजों को सटा कर रखें। अब सांस को बाहर छोड़ते हुए दोनों पंजों को बुक की तरह बंद करें, जैसे आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है वैसे। फिर सांस को अंदर लेते हुए दोनों पंजों को खोलें। इसे आप रोज़ पाँच राउंड कर सकते हैं। इससे भी आपको जो फ्लैट फुट की प्रॉब्लम है उसमें दर्द होता है ना, उसे छुटकारा मिलेगा। दोनों प्रॉब्लम से आप जो है रिलीफ पा लेंगे। नेक्स्ट आप पंजों को घुमाने वाली एक्सरसाइज भी कर सकते हैं। जी हाँ, इसमें आपको सिर्फ अपने पंजों को घुमाना है। आइए देखते हैं इसको डिटेल में आपको कैसे करना है। तो यहाँ पे योगासन पर पैर फैलाकर बैठ जाना है सबसे पहले तो आपको। तो फिर उसके बाद में दोनों पैरों के बीच में एक हाथ की दूरी रखना है, ठीक है, जैसे वीडियो में दिखाया जा रहा है वैसे। अब एड़ियों को बिना जगह से हटाए क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज में पंजों को घुमाना है, जैसे वीडियो में दिख रहा है वैसे, ठीक है। ये तीनों एक्सरसाइजेस ना दोस्तों फ्लैट फुट की समस्या से छुटकारा दिलाने में आपकी बहुत ही हेल्प करेंगे। साथ ही जो पेन होता है इस प्रॉब्लम में आपके पैरों में वो भी दूर होगा। बहुत ही अच्छे एक्सरसाइजेस है, इसीलिए इसे ज़रूर कीजिए। अब दोस्तों देखते हैं इस प्रॉब्लम में सर्जरी की नौबत कब आती है। देखिए, जिन्हें रिजिड फ्लैट फुट होते हैं ना, उन्हें सर्जरी जल्दी करवा लेना चाहिए, क्योंकि बिना सर्जरी के उन्हें राहत मिलना मुश्किल होता है। सर्जरी जितनी कम उम्र में हो उतना बेहतर होता है, इसीलिए रिजिड फ्लैट फुट की प्रॉब्लम है तो सर्जरी करवा लेना बेहतर है डॉक्टर की सलाह से, और फिर आगे का Treatment चलेगा और फिर आपको फ्लैट फुट की प्रॉब्लम से छुटकारा मिल जाएगा। तो दोस्तों ये थे कुछ उपाय जिसकी मदद से आप बड़ी आसानी से फ्लैट फुट की प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं और साथ ही साथ इसमें होने वाले दर्द से भी। आज ही इसे अपनाएं और हमेशा अपने आप को हेल्दी रखें।